हेलो गाइस, मैं Shobhit Shakya Knowledge About Universe YouTube channel में आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, चमगादड़ विश्व में पाए जाने वाला एकमात्र ऐसा स्तनधारी जीव है जो पेड़ों पर उल्टा लटकता है और गुफा से उड़ते समय हमेशा बाईं दिशा की तरफ मुड़ता है। इंसानों के आसपास पुराने खंडरों, किलों व वीरान इमारतों में पाया जाने वाला यह जीव दिखने में बेहद ही अलग होता है और यह एकमात्र ऐसा स्तनधारी जीव है जिसे प्रकृति ने उड़ने के लिए बनाया है। फ्रेंड्स, आज हम चमगादड़ के बारे में ही जानेंगे। चमगादड़ स्तनधारी जीवों में पाया जाने वाला एकमात्र ऐसा जीव है जो उड़ सकता है। एक चमगादड़ एक घंटे में 600 खटमल का शिकार कर सकता है और यही नहीं, यह जीव एक घंटे में 1500 छोटे कीट मकोड़े भी खा सकता है। चमगादड़ एक ऐसा जीव है जो किसानों के रुपयों की बचत करता है। उदाहरण के तौर पर लगभग 140 बड़े भूरे चमगादड़ गर्मी के मौसम में बहुत सारे ऐसे कीटों के खा सकते हैं जो खीरों को नुकसान पहुंचाते हैं और इससे किसानों के प्रतिवर्ष रुपए बचते हैं। क्या आप जानते हैं चमगादड़ों के मल का उपयोग Gun Powder बनाने के लिए भी किया जा सकता है? उदाहरण के तौर पर अमेरिकी गृह युद्ध में एक बार ऐसा किया जा चुका है। चमगादड़ों में कुछ प्रजातियों के ऐसे चमगादड़ होते हैं जो केवल खून पीते हैं और इन्हें पिशाच चमगादड़ कहा जाता है। एक पिशाच चमगादड़ एक दिन में अपने वजन के बराबर खून पी सकता है। विश्व में अमेरिका ही एकमात्र ऐसा देश है जहां सर्वाधिक मात्रा में चमगादड़ पाए जाते हैं। बड़े चमगादड़ों के पंखों की लंबाई लगभग पाँच से छह फीट तक हो सकती है। वैज्ञानिकों के अनुसार विश्व में अब तक चमगादड़ों की कुल 1100 प्रजातियां को खोजा जा चुका है, जिनमें से अधिकांश प्रजातियां अमेरिका में पाई जाती हैं। चमगादड़ अपने बिलों से निकलते समय हमेशा बाएं हाथ की तरफ मुड़ते हैं। क्या आप जानते हैं चमगादड़ प्रकृति के लिए बेहद हितकारी होते हैं? उदाहरण के तौर पर चमगादड़ पेड़ पौधों के बीजों व फलों को खाकर उनके बीज जंगल में फैलाते चलते हैं, जिस कारण जंगल घने हो जाते हैं और ऑक्सीजन का स्तर अनुकूल रहता है। चमगादड़ों की कुछ प्रजातियां लंबे समय तक जीवित रह सकती हैं। उदाहरण के तौर पर भूरा चमगादड़ लगभग 40 वर्षों तक जीवित रह सकता है। आपको जानकर हैरानी होगी, विश्व में पाई जाने वाली कुल स्तनधारी प्रजातियों में लगभग 20% चमगादड़ों की आबादी है। प्राचीन यूरोप में चमगादड़ का उपयोग घरेलू दवाइयां बनाने के लिए किया जाता था। दुनिया में पाए जाने वाले सबसे छोटे चमगादड़ की प्रजाति का नाम बम्बलबी है और इसका वजन मात्र 215 ग्राम होता है। क्या आप जानते हैं चमगादड़ अंडे ना देकर सीधे बच्चों को जन्म देते हैं क्योंकि यह मनुष्य की तरह स्तनधारी जीव है। विश्व में पाई जाने वाली चमगादड़ की प्रजातियों में अधिकांश चमगादड़ भूरे या काले रंग के होते हैं। क्या आप जानते हैं वैज्ञानिकों के शोध के अनुसार पाया गया है कि चमगादड़ों की उत्पत्ति डायनासोरों के समय से रही है, अर्थात यह जीव लगभग 6 से 10 करोड़ साल पहले भी रहा होगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो please video like, share and subscribe कर दीजिए। धन्यवाद।